नई लोक सभा के गठन के बाद आयोजित संसद का पहला सत्र यह परदर्शित करेगा कि संसदिये कामकाज के तौर तरीकों में कोई बुनियादी बदलाओ आने वाला है या नहीं इस सत्र के पहले बुलाई गई सर्वदलिये बैठक में पच भीपच के नेताओं की ओर से भले ही चाहे जैसी उमीद जताई गई हो अब तक का अनभव कोई बहुत अच्छा नहीं रहा है में इस तरह की सर्वदलिये बैठक नाकाम ही अधिक सिद्ध हुई है बेहतर हो की इस बार नाकामी के इस सिल्सिले को तोड़ा जाए इसके लिए यह आवस्यक है की सत्तापच और विपच दोनों ही सकरात्मक रवये का परिचय दे और यह ध्यान रखे की अध्याद्याद् की देश उनकी और निगाहे लगाये हुए है राजनितिक दलों को यह ध्यान रखना चाहिए की हाल में संपन लोगसभा चुनाओ के नतीजे उन्हें यही संदेश दे रहे हैं की अब चीजे बदलनी चाहिए अच्छा यह होगा की इस संदेश को दोनों ही पच्छ और खास कर विपच्छ सही तरी से गरहन करें कई विपच्छी दलों की ओर से यह जो प्रकट करने की कोशिस हो रही है की जनता ने एक बार फिर गलती कर दी है अथवा सत्ता पच उसे बरगलाने में सफल रहा वह सच्छाई से मुह मोडने की कसरत तो है ही जनता के प्रती अविश्वास का परिचायक भी है मुख विपच्छी दल कॉंग्रेस की ओर से चुनाव नतीजों की जैसी व्याख्या की जा रही है वह हास्यास्पद है कॉंग्रेस जनादेश की मन्चाही व्याख्या करने को सोतंत्र है लेकिन उससे यही पेच्छित है की वह संसद में एक जिम्मेदार विपच्छी दल की भूमिका का निरवाह करे एक बड़ी हद तक यह सही है की लोगतंत्र में विपच्छ को भी ससक्त होना चाहिए लेकिन इसकी अंदेखी नहीं की जा सकती की विपच्छ की ताकत संख्या बल से कम से कम उसके तार्किक रवये से अधिक निरधारित होती है अतीत में ऐसा कई बार हो चुका है और विशेस रूप से जवाहर लाल नहरू इंद्रा गांधी और राजिव गांधी के कारेकाल में जब विपच्छ संख्या बल के लिहाज से तो कमजोर था लेकिन अपने जिम्मेदार वैवहार के चलते वह कहीं अधिक प्रभावी था निसंदे विपच्छ का काम सत्ता पच्छ की कमजोरियों को उजागर करना और जरूरत पढ़ने पर उसे गटगहरे में खड़ा करना भी होता है लेकिन इसी के साथ उसका एक दाई तो सरकार को रचनात्मक सहयोग देना भी होता है बीते कुछ समय से तो ऐसी परतीती हो रही है कि विपच्छ ने यह समझ लिया है कि उसका मुख्य काम बिरोध के लिए बिरोध करना हो गया है दुरुभागे से विपच्छ अपने ऐसे रवये का परदर्शन लोक सभा के साथ साथ राज सभा में भी करने लगा है वैर्थ का हो हल्ला संसद की गरिमा ही नहीं गिराता बलकि राजनितिक दलों की छवी पर भी बुरा असर डालता है इससे भी खराब बात यह होती है कि जब संसद सही तरह से कार्ज नहीं करती तो देश के काम परभावित होते है संसद का काम देश को दिशा दिखाना है संसद के इस सत्र में राष्टिये महत्य के अनेक विधेयक लंबित है इन विधेयकों परसार्थक चर्चा करके समुचित निर्णय लिये जाने की जरूरत है न की सरकार की राह रोकने की